कार्तिक स्नान की सबसे पहली कहानी गणेश जी की कहानी। एक मेंढक था, एक मेंढकी। मेंढकी रोज गणेश जी की कहानी कहती थी। एक दिन मेंढक बोला, तू पराये पुरुष का नाम क्यों लेती है? अगर अब तू दोबारा गणेश का नाम लेगी तो मैं तेरा सिर फोड़ दूंगा। राजा की दासी आई, उसने मेंढक और मेंढकी को पतीले में डालकर अंगीठी पर चढ़ा दिया। तब दोनों सिकने लगे। मेंढक मेंढकी से बोली, बहुत कष्ट हो रहा है, तू अपने गणेश जी को याद कर, नहीं तो हम दोनों मर जाएंगे। तब मेंढकी ने सात बार गणेश जी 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 कहा तो एक सांड लड़ता हुआ आया और पतीले को गिरा दिया। मेंढक और मेंढकी बहते हुए तालाब में चले गए। हे गणेश जी महाराज, जैसे मेंढक और मेंढकी का दुख दूर किया, वैसे इस कहानी को कहने वाले, सुनने वाले, हुंकारा भरने वाले सबके कष्ट दूर करना, हमारे भी कष्ट दूर करना और सारे परिवार के कष्ट दूर करना। बोलिए गणेश जी महाराज की जय।
कार्तिक की दूसरी कहानी। कहानी इस प्रकार है। एक बुढ़िया कार्तिक का व्रत करती थी। उसके लिए भगवान श्री कृष्ण खिचड़ी का कटोरा रख जाते। बुढ़िया व्रत खोल लेती, पड़ोसन देखकर जलती थी, इसका तो कोई नहीं है, फिर भी इसे खिचड़ी खाने को मिल जाती है। एक दिन बुढ़िया कार्तिक नहाने गंगा जी गई। भगवान आए और खिचड़ी का बेला मकान में रख गए। पड़ोसन ने खिचड़ी का बेला उठाकर मकवान के पछवाड़े में फेंक दिया। बुढ़िया आई तो उसने खिचड़ी का बेला ढूंढा, उसे कहीं नहीं मिला। वह भूखी ही रह गई। कहने लगी, कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा बेला। घर के पिछवाड़े में उस खिचड़ी से दो फूल बन गए। राजा जी आए, फूल तोड़ कर ले गए। दोनों फूल रानियों ने सूंघ लिए। रानी को गर्भ रह गया। राजा रानी की कोई संतान नहीं थी। फूल सूंघने से रानी के दो लड़के पैदा हुए। लड़के बड़े होने लगे, परंतु वह किसी से नहीं बोलते थे। दोनों लड़के शिकार खेलने जाते। रास्ते में बुढ़िया मिलती। बुढ़िया कहती, कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा बेला। लड़के कहते, हम ही हैं तेरी खिचड़ी, हम ही हैं तेरा बेला। जब भी लड़के शिकार खेलने जाते, बुढ़िया यही कहती और लड़के यही जवाब देते। जब राजा जी को पता चला, राजा ने बुढ़िया को बुलाया और कहा, हमसे तो हमारे लड़के बोलते नहीं, तुमसे कैसे बोल लेते हैं। बुढ़िया ने कहा, मुझे इस बात का नहीं पता, मैं तो कार्तिक का व्रत करती थी, भगवान श्री कृष्ण जी मेरे लिए खिचड़ी दे जाते थे। एक दिन मुझे खिचड़ी नहीं मिली। जब मैं कहने लगी, कहाँ गई मेरी खिचड़ी, कहाँ गया मेरा बेला, तब यह लड़कों ने बताया, तुम्हारी पड़ोसन ने खिचड़ी फेंक दी थी, उससे फूल बन गए। फूल राजा जी तोड़ कर ले गए, जिससे हम लड़के हो गए। हमें तो भगवान ने बुढ़िया के लिए भेजा था। तब राजा ने बुढ़िया को अपने महल में ही रख लिया और इस तरह से राजा के दोनों लड़के बातचीत करने लगे और बुढ़िया को भी राजपाट का सुख मिला। कार्तिक नहाने मात्र से बुढ़िया को राजपाट का सुख मिला।
कार्तिक की कहानी। एक बूढ़े की सात बहुएँ थी। बूढ़ा अपनी बहुओं से कहने लगा, मेरा कार्तिक नहाने का मन है, क्या तुम सब निभा दोगी? छहों बहुओं ने कार्तिक नहाने के लिए मना कर दिया, लेकिन सबसे छोटी बहू ने कहा, पिताजी आप कार्तिक नहा लीजिए, मैं आपकी नियम निभा दूंगी, आप यहाँ पर हमारे घर आकर ही कार्तिक नहा लेना। बूढ़ा हर रोज सुबह उठकर नदी पर जाकर स्नान करता, धोती उसके आंगन में सुखा देता। जैसे जैसे धोती में से पानी गिरता, वैसे वैसे आंगन में हीरे मोती गिरते। यह देखकर छठवीं बहुएं कहने लगी, पिताजी हमारे यहाँ आकर नहा लें। तब बूढ़ा कहने लगा, ठीक है, मुझे तो नहाना ही है, सो मैं तुम्हारे यहाँ नहा लेता हूँ। अगली सुबह बूढ़ा नहा धोकर धोती आंगन में डाल देता है। वहाँ हीरे मोती तो नहीं गिरते, लेकिन सारी बहुएं कहने लगती हैं, हमारे यहाँ तो हीरे मोती नहीं गिरते, हमारे यहाँ तो कीचड़ हो जाता है, हमारे यहाँ तो तुम पाप से नहाते हो और छोटी बहू के यहाँ तुम पुण्य से नहाते हो। अब बूढ़ा फिर से छोटी बहू के यहाँ नहाने लगा। रोज सुबह धोती धोता, हीरे मोती गिरते। इस प्रकार कार्तिक का पूरा महीना खत्म हो गया। उसे चिंता होने लगी। छोटी बहू ने पूछा, पिताजी आप किस बात की चिंता करते हैं? तब बूढ़े ने कहा, बहू मेरा कार्तिक महीना समाप्त होने को आया, मेरा मन करता है कि मैं कार्तिक का उद्यापन करूं, सारे परिवार को खाने पर बुलाऊं। तब बहू बोली, इसमें चिंता की क्या बात है, आप सब परिवार वालों को खाने का न्योता दे दें। तब बूढ़े ने न्योता दिया। जब बूढ़ा अपनी सारी बहुओं को न्योता देने गया तो बहुओं ने कहा, हम तो तभी तुम्हारे घर आएंगे जब छोटी बहू तुम्हारे घर नहीं होगी। बूढ़ा वापस आकर चिंता में बैठ गया। छोटी बहू ने पूछा, पिताजी आप किस बात की चिंता करते हैं? तब बूढ़े ने कहा, सभी का कहना है कि यदि तुम घर में रहोगी तो हम खाना नहीं खाएंगे। तब छोटी बहू ने कहा, आप चिंता ना करें, मैं चार रोटी लेकर खेत में चली जाऊंगी, आप न्योता दे दें। सारी बहुएं आई, उन्होंने कुछ तो खाया, कुछ खिंडाया और कुछ में मिट्टी और कंकड़ डालकर चली गई। उन्होंने सोचा, अब तो छोटी बहू आकर परेशान होगी। उधर छोटी बहू खेत में कह रही थी, राम जी की चिड़िया, राम जी का खेत, चुगलो चिड़िया भर भर पेट। मेरे ससुर जी ने घर में जगह दी है, मैंने खेत में। इस तरह से वह चिड़ियों को बाजरा डालकर घर आ गई। तब बूढ़ा उदास बैठा हुआ था। वह बोला, पिताजी क्या हुआ, आप उदास क्यों हो? तब बूढ़े ने कहा, बहू तुम्हारी देरानी जेठानी आई थी, उन्होंने खूब खाया पिया, बचे हुए खाने में कंकड़ पत्थर डाल गई, तुम्हारे लिए कुछ नहीं बचा। तब वह बोली, कोई बात नहीं पिताजी, मेरा क्या है, मैं तो चार रोटी फिर से बनाकर खा लूंगी, बाकी सब तो ठीक ठाक निमट गया। बूढ़ा बोला, हाँ बाकी सब तो अच्छे से निमट गया, कुछ कम नहीं पड़ा। बहू अंदर गई तो जाकर देखती है जिस खाने में देरानी जेठानी मिट्टी डाल गई थी उनमें हीरे मोती बिखरे पड़े हैं, घर महल हो गया है, सारा घर धन दौलत से भर गया है, अन्न के भंडार भर गए हैं। तब ससुर ने कहा से उसने कहा, पिताजी आप तो कह रहे थे मेरे लिए कुछ नहीं बचा, मेरे घर में तो हीरे मोती भर गए हैं, जहाँ देखो वहाँ धन दौलत की वर्षा हुई पड़ी है, अन्न के भंडार भरे हुए हैं, घर महल बन गया है। बूढ़े ने कहा, बेटी तुमने कार्तिक सच से निभाया, उन्होंने पाप से कार्तिक के देवता तुम पर प्रसन्न हुए, सो उनकी कृपा से तुम्हारे घर भर गए। जैसे कार्तिक देवता ने बहू का भर घर भरा, वैसे ही इस कहानी को कहने सुनने वाले का भी ऐसे ही हीरे मोतियों से घर भरना, अन्न धन के भंडार भर देना। कार्तिक महात्म की पथवारी की कहानी। एक बूढ़ी थी, उसके चार बेटे थे, चार भैंसें थी। कार्तिक का महीना आया, बुढ़िया अपनी बहू से बोली, मैं एक महीने के लिए कार्तिक नहाने जाऊंगी और तुम सबको एक एक भैंस देकर जाऊंगी। एक महीने के बाद आकर देखती हूँ तुम में से कौन सी बहू सबसे ज़्यादा घी जोड़ कर रखेगी। तीनों बहुएं बहुत चालाक थी। छोटी बहू को ना तो दूध बिलोना आता था ना घी निकालना। तीनों देरानी जिठानी बोली, हम देखेंगे कैसे करेंगे। सासू छोटी बहू से ज़्यादा प्यार करती थी। छोटी बहू को कुछ भी नहीं आता था। वह बहुत भोली थी। वह अपना सारा दूध नहीं पीपल की पथवारी में सींच आती। एक महीना पूरा हो गया। तीनों बहुओं ने डिब्बे भर भर के घी जोड़ रखा था। छोटी बहू पथवारी माता से बोली, मेरी सासू आएंगी तो मैं घी कहाँ से दूंगी? पथवारी माता बोली, तू चार कंकर ले जा, जाकर चार डिब्बों में डाल देना, बाकी बहुओं का एक एक डिब्बा भरा होगा, तेरे चार डिब्बे भर जाएंगे। एक वह चार कंकर लेकर चली गई, चार डिब्बों में डाल दी, उसके चार डिब्बे घी से भर गए। सासू आई तो बोली, लाओ अपना अपना घी दिखाओ, किसी ने कितना जमा किया है। तीनों बहुएं बड़ी खुश होकर अपने डिब्बे लेकर आई। आपस में बोली, अब सासू से इसको डांट पड़ेगी। सबसे छोटी बहू चार डिब्बे लेकर आई। बाकी तीनों बोली, इसने तो कभी घी जमाया नहीं, बिलोया नहीं, इतना घी कहाँ से आया? इसके पति ने लाकर दिया होगा। तब छोटी बहू कहने लगी, मुझे तो बिलोना नहीं आता, ना ही घी जमाना आता है, मैं तो दूध नहीं पीपल में पथवारी में सींच देती, मुझे पथवारी माता ने दिया है। सबने पूछा, पथवारी माता के सींचने से इतना धर्म व फल मिलता है तो अगले साल हम सब भी कार्तिक नहाएंगी, पथवारी माता को सींचेंगी। तो बोलिए पथवारी माता की जय, कार्तिक मास की जय।
कार्तिक मास में लपसी तपसी की कहानी सुनने से ही कार्तिक मास का पूर्ण फल मिलता है। लपसी तपसी की कहानी इस प्रकार है। एक लपसी था, एक तपसी था। तपसी तो भगवान की तपस्या करता, लपसी सवा सेर की लापसी बनाकर भगवान का भोग लगाकर लोटा हिलाकर जीम लेता। एक दिन दोनों लड़ने लगे। लपसी बोला, मैं बड़ा। तपसी बोला, मैं बड़ा। नारद जी वहाँ से गुजरे और उन्होंने उन्हें लड़ते हुए देखा और कहा, मैं कल तुम्हारा दोनों का फैसला करूँगा, तुम में से कौन बड़ा है? दूसरे दिन लपसी नहा कर आया। नारद जी ने उसके सामने हीरे मोती बिखेर दिए। उसने देखा और वह हीरे मोती उठाकर कांच में दबाकर चल दिया। सुबह लपसी उठा, नहा धोकर सवा सेर की लापसी बनाकर भगवान का भोग लगाकर लोटा हिलाकर झीम लिया। इतने में नारद जी आए, दोनों को बिठाया। तब दोनों से कहा, तुम में से आज कौन बड़ा है, मैं उसे बताता हूँ। नारद जी ने कहा, तुम दोनों अपने हाथ उठाओ। दोनों ने हाथ उठाए। तपसी की कांच में से हीरे मोती गिरे। नारद जी ने कहा, तुमने चोरी की है, तुम्हारी तपस्या भंग हो गई, इसीलिए लपसी बड़ा है। तपसी बोला, महाराज, मेरी तपस्या का फल मुझे कैसे मिलेगा? नारद जी बोले, तेरी तपस्या का फल कार्तिक नहाने वाले देंगे। यदि वे सारे पूजा पाठ करें, कहानियाँ कहें और तुम्हारी कहानी ना कहें तो कार्तिक का फल तुम्हें मिलेगा। इसीलिए कार्तिक मास में लपसी तपसी की कहानी कहे और सुने बिना नहीं उठना चाहिए। तो बोलिए लपसी तपसी की जय, कार्तिक मास की जय, कार्तिक के ठाकुर की जय, कार्तिक के दामोदर भगवान की जय।
कार्तिक मास में लपसी तपसी की कहानी सुनने से ही कार्तिक मास का पूर्ण फल मिलता है। लपसी तपसी की कहानी इस प्रकार है। एक लपसी था, एक तपसी था। तपसी तो भगवान की तपस्या करता, लपसी सवा सेर की लापसी बनाकर भगवान का भोग लगाकर लोटा हिलाकर जीम लेता। एक दिन दोनों लड़ने लगे। लपसी बोला, मैं बड़ा। तपसी बोला, मैं बड़ा। नारद जी वहाँ से गुजरे और उन्होंने उन्हें लड़ते हुए देखा और कहा, मैं कल तुम्हारा दोनों का फैसला करूँगा, तुम में से कौन बड़ा है? दूसरे दिन लपसी नहा कर आया। नारद जी ने उसके सामने हीरे मोती बिखेर दिए। उसने देखा और वह हीरे मोती उठाकर कांच में दबाकर चल दिया। सुबह लपसी उठा, नहा धोकर सवा सेर की लापसी बनाकर भगवान का भोग लगाकर लोटा हिलाकर झीम लिया। इतने में नारद जी आए, दोनों को बिठाया। तब दोनों से कहा, तुम में से आज कौन बड़ा है, मैं उसे बताता हूँ। नारद जी ने कहा, तुम दोनों अपने हाथ उठाओ। दोनों ने हाथ उठाए।
तपसी की कांच में से हीरे मोती गिरे। नारद जी ने कहा, तुमने चोरी की है, तुम्हारी तपस्या भंग हो गई, इसीलिए लपसी बड़ा है। तपसी बोला, महाराज, मेरी तपस्या का फल मुझे कैसे मिलेगा? नारद जी बोले, तेरी तपस्या का फल कार्तिक नहाने वाले देंगे। यदि वे सारे पूजा पाठ करें, कहानियाँ कहें और तुम्हारी कहानी ना कहें तो कार्तिक का फल तुम्हें मिलेगा। इसीलिए कार्तिक मास में लपसी तपसी की कहानी कहे और सुने बिना नहीं उठना चाहिए। तो बोलिए लपसी तपसी की जय, कार्तिक मास की जय, कार्तिक के ठाकुर की जय, कार्तिक के दामोदर भगवान की जय।